Hello everyone, welcome back to another video of movie explainer yt। तो कल की वीडियो में मैंने आपको Godzilla vs Kong के कुछ अपडेट के बारे में बताया था और उस वीडियो में मैंने आपको ये भी बताया था कि आज मैं Godzilla vs Kong के फाइनल टीजर ट्रेलर को Breakdown करने वाला हूं। तो Godzilla vs Kong के फाइनल टीजर को अच्छे तरीके से देखने के बाद मुझे काफी सारे डिटेल पता चला है, जिसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो में हम दो नए टीजर को फुल्ली एक्सप्लेन करेंगे और मूवी के इंपॉर्टेंट डिटेल को बाहर निकालेंगे। तो इस वीडियो में बताए गए सभी डिटेल और फैक्ट किसी भी वीडियो से कॉपी नहीं है और कुछ ऐसे भी डिटेल आपको मैं बताने जा रहा हूं जो आपको शायद ही किसी वीडियो में पता चला होगा। तो आज का वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो कोई भी डिटेल को मिस ना करने के लिए वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। तो फाइनल टीजर के हिसाब से हमें दो टीजर को रिवील किया गया है। तो सबसे पहले हम पहली टीजर को एक्सप्लेन करते हैं। तो इस टीजर के फर्स्ट सीन में हमें जिया और उसके डॉल को दिखाया जाता है, जहां पर kong भी उसके पास ही होता है। नेक्स्ट सीन में हम kong को थोड़ा सा डिप्रेस दिखाया जाता है, जो साइन लैंग्वेज की मदद से अपने घर यानी कि स्कॉल आइलैंड के बारे में बात कर रहा होता है। यहाँ पर हमें यह भी पता चलता है कि जिया डीप होने के वजह से जिस तरह से साइन लैंग्वेज से kong से बात कर रहा था, वैसे ही kong भी जिया से साइन लैंग्वेज सीखकर कम्युनिकेट कर सकता है। लेकिन मोनार्च को kong के बारे में शायद ये पता नहीं था, क्योंकि तभी माया ये कहती है,
Did the monkey just talk?
Anyways, तो नेक्स्ट सीन में हमें ईलेन को दिखा जाता है, जिसके बैकग्राउंड में आप ओरका जैसे ही एक डिवाइस को देख सकते हो। और ये सीन स्कॉल आइलैंड में kong को लेने से पहले की हो सकता है, जहां पर शायद इस डिवाइस को ओरका जैसे ही या फिर kong को ट्रैक करने के लिए इस्तेमाल किया गया होगा। फिर नेक्स्ट सीन में हम kong को देखते हैं, जिसमें kong को बेहोश करके शिप में ले जा रहे होते हैं और यहाँ पर शिप में kong को होश में आते हुए भी दिखाया जाता है। फिर हमें godzilla को पानी के अंदर दिखाया जाता है, जो बिल्कुल ही अटैक मोड पर है और उसके डोसा प्लेट के साथ साथ उसका फुल बॉडी ही पानी के अंदर ग्लो कर रहा है। फिर हम kong को देखते हैं जो काफी बुरी हालत में होता है और मेरे हिसाब से ये सीन रात के उस फाइट के सीन के बाद का हो सकता है, जहां पर kong को godzilla छोड़कर चला गया था। यहाँ पर हमें मेडिसन के साथ साथ बाकी लोगों को भी दिखाया जाता है, जहां पर इलेन को छोड़कर बाकी सभी के एक्सप्रेशन थोड़ा ज्यादा ही इंटेंस नजर आ रहा है। यहाँ पर ये क्या देख रहे हैं ये कहना तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, लेकिन आप मुझे कमेंट सेक्शन पर जरूर बताइएगा। तो नेक्स्ट सीन में हम जिया, नेथन और इलेन को हीप के अंदर देखते हैं, जिसके ऊपर godzilla अपने एटॉमिक ब्रीथ से अटैक कर रहा होता है। लेकिन यहाँ पर ये एयरक्राफ्ट एक तरह से ग्लो भी कर रहा है और इसका सिर्फ दो ही रीजन हो सकता है। पहला कि इसमें इस तरह के टेक्नोलॉजी को यूज किया गया है जो एटॉमिक ब्रीथ को डिफ्लेक्ट कर सकता है, या फिर ये एटॉमिक ब्रीथ को ही ऑब्जर्व कर सकता है। तो सेकेंड टीजर में हमें काफी सारे न्यू फुटेजेस को दिखाया गया है, जिसमें सबसे पहले तो हमें वही godzilla और kong के फास्ट एनकाउंटर को दिखाया जाता है। फिर हमें मेडिसन को किसी तरह के हाईटेक बेस के अंदर देखने को पाते हैं और इसका सेटअप को देखने के बाद शायद ये मेका godzilla का कंट्रोल सेंटर जैसा कुछ हो सकता है। फिर हमें पहली बार हॉलो अर्थ का एक क्लियर व्यू मिलता है, जहां पर आप ऊपर और नीचे दोनों तरफ से बड़े-बड़े माउंटेन के स्ट्रक्चर को देख सकते हो। और यहाँ पर हमें kong के साथ दो ही एयरक्राफ्ट को भी दिखाया गया है, जो पहले की ट्रेलर में भी हमें दिखाया गया था। और इस जगह के स्टोन को अगर आप देखोगे तो ये शायद रेडिएशन से रिएक्ट करके ग्लो कर रहे हैं और कुछ ऐसा ही ग्लोइंग स्टोन हमें बैटल एक्स के जगह पर भी दिखाया गया था। इस हॉलो अर्थ के मिडिल पर एक बड़ा सा माउंटेन जैसा है, और शायद इस जगह से kong अपना बैटल एक्स को लेने वाला है। फिर हमें godzilla को दिखाया जाता है जो किसी चीज को तबाह कर रहा है। अब ज्यादातर लोग इसे एक प्लेन बता रहे हैं, लेकिन अब यहाँ पर ये कंफर्म भी नहीं है कि ये कोई प्लेन है, मिसाइल है या फिर कोई पावर लाइन है, क्योंकि ब्लास्ट से पहले हमें कोई प्लेन या फिर उसका लाइट भी दिखाया नहीं गया है और ब्लास्ट के बाद भी यहाँ पर कुछ शॉर्ट सर्किट जैसा भी आप देख सकते हो। अब कुछ लोगों का ये कहना है कि यहाँ पर godzilla का बॉडी व्हाइट ग्लो कर रहा है, लेकिन इस सीन को फ्रेम बाय फ्रेम देखने के बाद मुझे ये पता चला है कि ये सिर्फ एक लाइट है जो godzilla के ऊपर पड़ रहा है, क्योंकि पहले आप इसके रिफ्लेक्शन को तो देख ही सकते हो और स्लो मोशन में ये godzilla की बॉडी के साथ मूव ही नहीं कर रहा है। और अगर godzilla ग्लो भी करता है तो वो अपने एटॉमिक रिएक्शन के वजह से डेफिनेटली ब्लू ही ग्लो करता। फिर हम एक आदमी को देखते हैं जो शायद शिप के पलटने के वजह से शिप के अंदर नीचे खिसकते जा रहा है। फिर हम जिया और kong को एक साथ देखते हैं और यहाँ पर kong बिल्कुल ही काल्म नजर आ रहा है। इसका मतलब जिया के वजह से kong मोनास के बेस पर है, नहीं तो kong कभी भी मोनास के बेस से भाग सकता था। नेक्स्ट में हमें kong को godzilla के एटॉमिक ब्रिज से बचते हुए दिखाया जाता है, जहां पर kong बिना अपने बैटल एक्स के बिल्डिंग के पीछे कवर ले रहा है। फिर हमें godzilla की बहुत ही ऑसम टॉप व्यू को दिखाया जाता है, जहां पर लगभग godzilla का पूरा बॉडी ही ग्लो कर रहा है। और यहीं पर आप नीचे ट्रैफिक पर वो छोटे-छोटे कार को भी देख सकते हो और इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि godzilla कितना ज्यादा बड़ा है। नेक्स्ट में हम मैडिसन और उसके ग्रुप को एक बेस के अंदर देखने को पाते हैं, जहां पर वो किसी बहुत ही बड़े चीज को देख रहे होते हैं। तो पहले ट्रेलर में मैडिसन को godzilla के ऊपर रिसर्च करते हुए दिखाया गया था, तो शायद यहाँ पर मैडिसन को मेका godzilla के बारे में पता चलने वाला है। इसी बेस पर हम एक सिंबल को भी देखते हैं जो एक तरह का ट्रायंगल या फिर एपेक्स के लेटर ए को दर्शाता है। तो आपको क्या लगता है ये सिंबल एपेक्स का हो सकता है? एनीवेज, तो एंड में हमें दोनों टाइटन को फेस टू फेस रोर करते हुए दिखाया जाता है और यहीं पर सेकेंड teaser भी खत्म हो जाता है। तो अभी इन दोनों teaser को छोड़कर अभी बहुत सारे teaser और टीवी स्पॉट आने वाले हैं और मार्च तक तो फाइनल ट्रेलर आ ही जाएगा। और अच्छी बात तो यह है कि इतने सारे टीवी स्पॉट और ट्रेलर के बाद भी मूवी के किसी भी स्पॉइलर को दिखाया नहीं गया है, लेकिन धीरे-धीरे से हमें मूवी की काफी सारी इंटरेस्टिंग बातें पता चल रहा है। लेकिन आपको ये फाइनल teaser वाला डिटेल कैसा लगा मुझे कॉमेंट पर जरूर बताएं और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, फ्यूचर में काफी सारे अपडेट आने वाला है, तो कोई भी इंपॉर्टेंट डिटेल को मिस ना करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आज का वीडियो एंड करने से पहले आज के लिए आपका क्वेश्चन है, क्लासिक मूवी में godzilla को मारने के लिए कौन से बॉम्ब को क्रिएट किया गया था? तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं, लेकिन हम फिर मिलेंगे इसी चैनल पर किसी और एक नई इंटरेस्टिंग थ्योरी या एक्सप्लेनेशन के साथ। Till then be safe, be smart and keep watching movie explainer yt।